नमस्कार दोस्तों, पिछली कक्षा में हमने नौ पाठ तक पोएट्री, दो चैप्टर प्रोज का अध्ययन कर लिया है। आज हम शॉर्ट स्टोरीज का अध्ययन करेंगे। इसमें चार चार नंबर के दो क्वेश्चन आंसर आते हैं, शॉर्ट आंसर। इसके अलावा इस टॉपिक से कुछ भी नहीं पूछा जाता है। जो इम्पोर्टेंट है वो केवल क्वेश्चन आंसर है। तो आज हम इसके सारांश, इसके कविता के बारे में, इस शॉर्ट स्टोरीज के बारे में जान लेंगे। इसके चैप्टर में क्या है, क्या उसका सारांश है, और उसे क्वेश्चन आंसर का अध्ययन कर लेंगे। उसके बाद हम अगली कक्षाओं में धीरे-धीरे इसके अर्थ का अध्ययन करते जाएंगे। तो the Gold Watch पहला चैप्टर है, the Gold Watch, जिसे लिखा है Ponjikarra Raphy ने। Ponjikarra Raphy ने बताया कि एक सनकू नाम का गरीब व्यक्ति था, वो फैक्ट्री में नौकरी करता था। फैक्ट्री में चपरासी था, ग्रुप डी चपरासी था या प्यून नौकर था। किसका? जो फैक्ट्री इंजीनियर था उसके लिए काम करता था। उस जैसे किसी को पानी पिलाना है, ऐसा काम करता था, झाड़ू लगा दिया, पानी पिला दिया। तो उसने बहुत ही ईमानदार व्यक्ति था वो, लेकिन उसके जो बच्चे थे, पत्नी थी, अब चपरासी व्यक्ति का समझ ही सकते हो, वेतन बहुत कम था, एक रुपये था, एक रुपये प्रतिदिन। तो जब उसके जो आवश्यकताएं हैं वो ना पूरी होने लगी, उसको उसके घर में उसके ऊपर कर्जा हो गया। वो बहुत गरीब था बेचारा, रोज़ सोचता था कि क्या होगा क्या होगा, परेशान था। तो जो उसका, उसको एक इसके एक उपाय इसका सूझा उसको। उसका जो इंजीनियर था उसके पास सोने की एक घड़ी थी, फैक्ट्री इंजीनियर था, उसके पास सोने की घड़ी थी। अब सोना तो बहुत महंगा होता है, जानते ही हो तुम लोग। जब सोने की घड़ी ने उसको चुराने का उसने फैसला किया, बच्चों के लिए सब कुछ कर लेगा, खूब अमीर हो जाएगा, बड़े चुरा के सब कर्जा पटा देगा। जब वो चुराने गया, उसने जब इंटरवल हुआ तो सब लोग चले गए बाहर रेस्ट करने या लंच करने, तो ऑफिस में घुसा और जाके Gold Watch उठा ली। जब उसने उठा ली तो बहुत ही उसे ऐसा लगा जैसे उसको करंट जैसा लग गया हो, आग जल रही हो उसके पैंट में डाल ली उसने घड़ी, तो ऐसा लगा घड़ी में जैसे आग जल रही हो। उसे, उसे लगा उसको पकड़ लिया जाएगा, सब लोग डांटेंगे, सब लोग मारेंगे, उसको नौकरी से हटा देंगे, तब क्या होगा। तो इतना घबरा गया, इतना घबरा गया उसी दस बीस मिनट में कि उसने फिर जाके उस घड़ी को वहीं रख दिया। तो इस प्रकार ये कहानी ऐसे ही अंत हो जाती है। इसके क्वेश्चन आंसर का अध्ययन कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, what were Shanku's problem and how did he plan to solve them. Shanku की समस्याएं क्या थी और उसे इसने कैसे हल करने का निश्चय किया। या where did Shanku work, Shanku कहाँ काम करता था। What were his problem, उसकी समस्याएं क्या थी। तो आंसर हो जाएगा Shanku was poor man who worked in a factory. Shanku एक गरीब व्यक्ति था जो फैक्ट्री में कार्य करता था। He was in need of money, उसे धन की आवश्यकता थी। He was in debt from head to foot, वह पूरी तरह से कर्ज में डूबा हुआ था। So he plan to solve his problems by stealing the gold watch of factory engineer. इसलिए उसने इस समस्या का हल अपने फैक्ट्री के इंजीनियर की सोने घड़ी चुराकर इस समस्या को हल करने का निश्चय किया। फिर second, what times of day did Shanku think was the most suitable for stealing the watch and why. कौन सा समय शंकु को घड़ी चुराने के लिए सबसे अच्छा लगता था और क्यों। Shanku thought that lunch interval was the most suitable time for stealing gold watch. Shanku ने सोचा कि जो लंच का मध्यान्ह लंच होता है उस समय, लंच के लिए इंटरवल होता है उस समय घड़ी को चुराना सबसे अच्छा रहेगा। It was so because during lunch period everybody would be out out for lunch or rest, क्योंकि दोपहर के भोजन के समय सभी लोग या तो खाना खाने चले जाएंगे या तो आराम करने चले जाएंगे, सब लोग फैक्ट्री के बाहर चले जाएंगे। What stop Shanku from stealing the watch in the beginning. शुरुआत में शंकु को चोरी, घड़ी चोरी करने से किसने रोका। Why did Shanku hesitate and was afraid of stealing the watch in the beginning. शुरुआत में शंकु घड़ी को चुराने में हिचकिचा क्यों रहा था और डरा हुआ क्यों था। Shanku's fear and hesitation stopped him from stealing the watch in the beginning. Shanku के डर और हिचकिचाहट ने उसे शुरुआत में घड़ी चुराने से रोका। He was afraid of being seen by someone. उसे डर था कि ऐसा करते हुए उसे कोई देख लेगा। फिर अगला, why could he no longer postpone the act of stealing. N O होगा, एन ओ, ठीक है, के एन ओ डब्ल्यू दो के लिख गया है। No longer postpone the act of stealing. तो he could no longer इसका मतलब होगा कि उसने घड़ी को चुराने की में ज़्यादा देर क्यों नहीं की। He could no longer postpone the act of stealing. उसने घड़ी को चुराने में ज़्यादा देर नहीं की क्योंकि he was afraid of the creditors abuses, his child was ill, his wife was pregnant. उसे अपने जो जिसने उसको ऋण दिया था उसे गाली का डर था, उसका बच्चा बीमार था और उसकी पत्नी गर्भवती थी। What made Sanku decide that he had no other choice but to steal the watch? Sanku ने क्यों निश्चित किया कि उसके पास घड़ी को चुराने के अलावा कोई दूसरा रास्ता नहीं है? Why did Sanku steal the watch? Sanku ने घड़ी क्यों चुराया? Sanku was in debt from head to foot. Sanku पूरी तरह से ऋण में डूबा हुआ था। He owed twenty two rupee twenty two rupees and thirteen paise. उसके ऊपर साढ़े बाईस रुपये का ऋण था। He needed some more money for his child. उसे अपने बच्चों के लिए भी कुछ धन चाहिए था। So he decided to steal the watch as he had no other choice. इसलिए उसने घड़ी को चुराने का निश्चय किया क्योंकि उसके पास कोई दूसरा रास्ता नहीं था। Why did Sanku curse himself? और how do you know that Sanku loved his life very much? His wife, W I F E, इसको डब्ल्यू I F E कर लेना है। शंकु ने अपने आप को श्राप क्या क्यों दिया, या ऐस, तुम कैसे जानो कि शंकु अपनी पत्नी से बहुत प्रेम करता था। When Sanku came to know that his wife was pregnant again, जब शंकु ने जाना कि उसकी वाइफ, उसकी पत्नी फिर से गर्भवती है, ही कर्स्ड हिमसेल्फ, उसने अपने आप को कोसा, because he was unable to support his family, क्योंकि वह अपने परिवार को चलाने में असमर्थ था। As income was one rupee per day, क्योंकि उसकी आय सिर्फ एक रुपये प्रतिदिन ही थी। What did Sanku feel before stealing the watch? Sanku को घड़ी चुराते समय क्या महसूस हुआ? When Sanku came to know before stealing the watch, Sanku thought, घड़ी को चुराने के पहले शंकु ने सोचा, by stealing the watch he would be able to pay his debts and live in peace. ये घड़ी चुराकर वह अपने ऋण चुरा ऋण चुका देगा और शांति से रहेगा। What thought troubled Sanku after committing theft? किस विचार ने शंकु को चोरी करने के बाद परेशान किया? After committing theft Sanku was afraid of being caught. चोरी करने के बाद शंकु को पकड़े जाने का डर था। He thought that all the workers of the factory would look at him in scorn. उसने सोचा सभी फैक्ट्री के जो कार्य मजदूर हैं वे सभी उसे घृणा से देखेंगे। His engineer would scold him, उसका इंजीनियर उसे डांटेगा। And he would lose his job, और उसकी नौकरी चली जाएगी। Why did Sanku put the watch back on the table? Why did he walk breathlessly? Sanku ने घड़ी को वापस मेज में क्यों रख दिया और वह वहां चुपचाप क्यों चला गया? After stealing the watch Sanku was afraid of being caught and punished.
पकड़ने के बाद शंकु को, या चोरी करने के बाद, घड़ी चोरी करने के बाद शंकु को पकड़े जाने का और दंड का डर था। So he put the watch back on the table, इसलिए उसने वापस मेज को, वापस मेज में घड़ी रख दी। As soon as he did so, जैसे ही उसने यह किया, he felt much relief, उसे बहुत राहत मिली। So he walked away breathlessly, इसलिए वह वहाँ से चुपचाप चला गया। Why did Sanku not get any sleep for several days? Sanku कई दिनों तक नींद क्यों नहीं आई? Sanku was poor worker in factory. Sanku घड़ी में एक, अरे फैक्ट्री में एक पुराना मजदूर था। He had no source of earning extra money, उसके बाद अतिरिक्त धन कमाने का कोई रास्ता नहीं था। He was in debt from head to foot, वह सिर से पैर तक ऋण में था। So he could not get any sleep for several days, इसलिए उससे कई दिनों तक कोई नींद नहीं आई। What did Sanku's wife asked him to bring him bring from the market? Sanku की पत्नी ने उससे बाजार से क्या लाने के लिए कहा? Sanku's wife asked him to bring some ointment for child sores. Sanku ने, शंकु की पत्नी ने उससे बच्चे के घावों के लिए कुछ मरहम लाने के लिए कहा। And two bananas for the youngest child as she has no milk for him. और इसमें फुल स्टॉप लगा लेना। और छोटे से बच्चे के लिए दो केले लाने के लिए कहा क्योंकि उसके पास कोई दूध नहीं था, उसका बिल्कुल भी दूध नहीं था। Sanku was essentially an honest man. Do you agree with the statement? Give reasons. Sanku एक ईमानदार व्यक्ति था, क्या तुम इस कथन से सहमत हो? गिव रीजंस, कारण दो। Sanku was definitely an honest man. Sanku निश्चय ही एक ईमानदार व्यक्ति था। He stole the gold watch of his officer. उसने अपने अधिकारी की घड़ी, सोने की घड़ी चुरा ली। But because he was honest to the very core, he again kept it safely where it was. लेकिन क्योंकि वह बहुत ईमानदार था इसलिए उसने वापस उसे मेज पर रख दिया। How far was Sanku responsible for adding to his domestic worry? Sanku अपने घरेलू समस्याओं को बढ़ाने के लिए क्यों उत्तरदायी था? शंकु आज शंकु वाज ऑन ऑन डेप्ट होगा। शंकु को शंकु पर ऋण था। Extreme poverty was the main cause of his domestic worries. बहुत ही ज़्यादा गरीबी उसके चिंता का मुख्य कारण थी। His wife was pregnant again. उसकी पत्नी फिर गर्भवती हो गई। So for this he was responsible himself. और इसलिए वह इस सब के लिए खुद ही उत्तरदायी था। फिर अगला, how far was Sanku justified in sorting out his problem the way he did?
शंकु ने, शंकु क्या अपनी समस्याओं को जिस तरह सॉल्व हल करने की कोशिश किया वह सही था। Shanku needed money madly, Shanku को धन की बहुत आवश्यकता थी। But stealing the watch was not solution of his problem. लेकिन घड़ी चुराना इस समस्या का हल नहीं था। हैड ही बीन कार्ट, यदि वह पकड़ा जाता, the condition would have become worse, स्थिति और भी बिगड़ सकती थी। अगला An Anstrologer's Day, जिसे लिखा है आर के नारायणन, आर के नारायण ने। तो इसको, इसके क्वेश्चन आंसर हम देखते हैं। पहला क्वेश्चन है व्हाट डिड, इसकी पहले कहानी सुन लेते हैं। एक ज्योतिषी था जो ऐसे ही सड़क में बैठ, फुटपाथ में बैठ जाता था, कौड़ी वौड़ी डाल लेता था, बढ़िया एक रंग, रंग पोत छू ले अपने को, रंग, रंग पोत लेता था, चंदन पोत लिया, हाथ में माला डाल लिया, बैठा रहता था। एक दिन एक अजनबी आया, उसने कहा कि मेरे सवालों का सही सही जवाब दो, अगर नहीं दे पाए तुम तो तुमको इतने रुपए देने पड़ेंगे, कुछ निश्चित रुपए लगाए, अगर तुमने दे दिए तो मैं तुमको इतने रुपए दूंगा। दोनों में शर्त लगाई। उसने ज़बरदस्ती कहा ऐसा, जो एस्ट्रोलॉजर्स, जो स्ट्रेंजर था, विचित्र अपरिचित व्यक्ति था, जब उसने उसको देखा, उसने अपनी सिगरेट जलाने के लिए माचिस जलाई। जब माचिस सिगरेट जलाने के लिए जब माचिस जलाई तो उसने देखा, एस्ट्रोलॉजर ने देखा कि उसको पहचान लिया वो कौन था। जब एस्ट्रोलॉजर युवा था, अपने गांव में रहता था, तो उसने नशे में एक व्यक्ति को चाकू मार मार के, चाकू मारे भी, खूब चाकू मारी और उसको उठा के कुआं में फेंक दिया। जब कुआं में फेंक दिया, सोचा मर गया, भाग गया वहाँ से। यहाँ आके क्या बन गया था, ज्योतिषी बन गया, अपनी पहचान छुपा ली, शादी भी हो गई उसकी यहीं। तो वो जब पहचान छुपा ली तो उसने उसको सब पता ही था, उसने सब सही से बता दिया उसके बारे में। उसने कहा कहाँ मिलेगा जिसने मुझको मारा है? कह रहा है कि वो नहीं मिलेगा अब तुमको, वो मर चुका है, चार महीने पहले एक रोड एक्सीडेंट मर गया था बेचारा, और था खुद ही, लेकिन उसने बता दिया। और तुम आज की बात कभी इस दिशा में ना आना, नहीं तो तुम्हारी जान को खतरा है। ऐसा करके चला गया। जब वो घर पहुंचा, अपनी बीवी को पैसा दिए, बीवी के आज बहुत ज़्यादा पैसा है। जब तो उसने भोजन करने का अपनी बीवी को बताया कि मैंने ऐसा ऐसा किया था, आज मैं बहुत खुश हूँ कि वो बच गया है, मैं हत्यारा नहीं हूँ। तो इस प्रकार से कहानी खत्म हो जाती है। तो इसमें what did the astrologer professional equipment consist of, ज्योतिषी के जो व्यावसायिक उपकरण क्या थे? The astrologer professional equipment consist of a dozen cowrie shells, a square piece of cloth, a notebook and a bundle of palmyra ratings.
जो ज्योतिषी के पास व्यावसायिक उपकरण थे वे थे एक दर्जन कौड़ी थी, एक रंगा पुता बढ़िया कपड़ा था चौकोर, ए नोटबुक एक कॉपी थी, and bundle of palmistry writings और कुछ लेखों की किताबें, बड़े चार्ट की पूरा बंडल था। What happened one evening when the astrologer was preparing to go home? एक दिन क्या हुआ जब ज्योतिषी अपने घर जाने की तैयारी कर रहा था? One evening when the astrologer was preparing to go home, a stranger came to him. एक दिन जब ज्योतिषी अपने घर जाने की तैयारी कर रहा था, एक अपरिचित उसके पास आया। He challenged the astrologer to answer his question. उसने ज्योतिषी को अपने प्रश्नों का जवाब देने की चुनौती दी। What made the astrologer feel uncomfortable? ज्योतिषी को ज्योतिषी क्यों असहज हो गया? The astrologer felt very uncomfortable as he recognized the stranger as the person. लेखक अरे जो ज्योतिषी था वो बहुत अधिक असहज हो गया क्योंकि उसने उस अपरिचित को पहचान लिया था। The person whom he had stabbed in his youth and had pushed him into a well thinking him to be dead. क्योंकि उसने उस व्यक्ति को चाकुओं से मारा था और उसे मरा जानकर कुएं में धक्का दे दिया था या कुएं में फेंक दिया था। What did the astrologer tell Guru Nayak about his enemy death? ज्योतिषी ने गुरु नायक को उसके दुश्मन की मौत के बारे में क्या बताया? या what was the first question of the stranger? अपरिचित का पहला प्रश्न क्या था? How did astrologer answer it? उस ज्योतिषी ने उसका क्या उत्तर दिया? The stranger first question was whether he would succeed in his present search or not. अपरिचित ने पूछ, पहला प्रश्न पूछा कि वह अपनी वर्तमान खोज में सफल हो गया नहीं। The astrologer told that his enemy was dead four months back in distant town. ज्योतिषी ने बताया कि उसका जो दुश्मन है वो चार महीने पहले ही एक दूर कस्बे में मर गया है। What advice did the astrologer give to the stranger? अपरिचित को ज्योतिषी ने क्या सलाह दी? The astrologer advised the stranger to go back to his village as he saw that his life was in danger. ज्योतिषी ने सलाह दिया कि अपरिचित से कहा लौट जाओ, अपने गांव लौट जाओ क्योंकि उसकी जिंदगी खतरे में है। And never travel southward again, और दोबारा दक्षिण दिशा में मत आना। What did the astrologer tell her wife after dinner? ज्योतिषी ने अपनी पत्नी को रात के खाने के बाद क्या बताया? After dinner the astrologer told his wife. रात के भोजन के बाद ज्योतिषी ने अपनी पत्नी को बताया that he was very glad, कि वह बहुत प्रसन्न था, because the person whom, the person दो बार लिख गया है, द पर्सन इसको काट लेना।
The person the person whom he stabbed some years ago in his village did not die and was before him in the evening. क्योंकि उस व्यक्ति जिसने जिसे उसने कुछ सालों पहले चाकुओं से गोद दिया था वह मरा नहीं है, वह आज उसके सामने शाम को आया था। How could astrologer get rid of the fear he was troubled with? ज्योतिषी उस डर से जिससे वह परेशान रहता था कैसे छुटकारा मिला? How did astrologer get freedom from fear of revenge and punishment? लेखक को उस बदले और दंड से बदला दंड से जो डर था उस स्वतंत्र कैसे हुआ? The astrologer get got rid of the fear when he saw the same man whom he stabbed in his youth alive in the form of a stranger client. T H E the the form of a stranger client. ज्योतिषी को उस डर से मुक्ति तब मिली जब उसने उस व्यक्ति को जिसे उसने चाकुओं से गोद दिया था अपने सामने एक अपरिचित के रूप में जिंदा पाया। How did astrologer earn his living? Why was he forced to hide his identity? जो ज्योतिषी साहब अपनी जीव अपनी जीविका कैसे कमाता था? Why was he forced to hide identity? उसे अपनी पहचान छुपाने में क्यों विवश होना पड़ा था? The astrologer earned his living by his practical knowledge. जो ज्योतिषी था वह अपने व्यवहारिक ज्ञान से पैसे कमाता था। He was forced to hide his identity. उसे अपनी पहचान छुपानी पड़ी क्योंकि he stabbed a man in his youth and pushed him into a well thinking him to be dead. क्योंकि उसने अपने युवा अवस्था में एक व्यक्ति को चाकुओं से गोद दिया था और उसे मरा हुआ जानकर कुएं में फेंक दिया था। Why had the astrologer left his village? ज्योतिषी ने अपना गांव क्यों छोड़ दिया? The astrologer left his village forever because he had killed and threw Guru Nanak in well. क्योंकि ज्योतिषी ने गांव इसलिए छोड़ दिया क्योंकि उसने गुरु नानक को मारकर कुएं में फेंक दिया था। फिर अगला चैप्टर The Lost Child, इसे लिखा है मुल्क राज आनंद ने। ये लॉस्ट चाइल्ड में क्या कहानी है? एक बच्चा रहता है और मम्मी पापा के साथ मेला जाता है। देखो दो खड़े हैं बच्चे, एक बच्चा खड़ा है पीछे, मेला का माहौल है, मम्मी पापा आए उसके, वो कह रहा है उसके उधर इशारा कर रहा है कि वो लिवा दो ये लिवा दो है। तो वो बच्चा रहता है तो वो मेला जाता है, बड़ा खुश रहता है। छोटे बच्चे वैसे जब मेला जाते हैं तो बहुत खुश हो जाते हैं कि आज मेला जाना है, मेला जाना है।
जब मेला जाता है रास्ते में बहुत खुश इधर उधर घुमा करता है, बढ़िया टहला करता है, मम्मी पापा के पीछे पीछे कहीं खेत में घुस जाता है, कहीं तितलियों को पकड़ने लगता है, ऐसे ही कहीं पेड़ नीचे आता तो, तो फूल गिरते हैं तो बहुत खुश हो जाता है, उसकी महक से बहुत खुश हो जाता है, तने खुशी खुशी वो जब मेले में पहुँचता है देखता है बहुत भीड़ है। मेले में हर दिशा से लोग आ रहे हैं। पहले मेला बहुत बड़े बड़े होते थे, अब तो मेला छोटे छोटे होने लगे हैं। पहले सौ सौ गाँवों के लोग एक जगह इकट्ठा होते थे, लाखों की भीड़ हो जाती थी, लोग खो जाते थे। जब बच्चा आगे बढ़ा तो उसने देखा कि बढ़िया मिठाई रखी हुई है। तो उसने कहा, उसका मन हुआ कि मिठाई को कही दें, आह वाह क्या मिठाई है। तो उसने मम्मी उसने सोचा कि मिठाई को कहेंगे, लेकिन तब तक उसकी मम्मी पापा आगे निकल चुके थे तो वो भी निकल गया। फिर उसने देखा कि माला है इसमें, माला एक थी बढ़िया गुलमोहर की माला थी, खूब महक रही थी, तो उसने सोचा माला ले लें लाओ। जब माला भी वो डरा था, अपने मम्मी पापा से डरता था, पापा डरता था, इसलिए उसने वो भी नहीं कहा। फिर वो पहुंचा आगे तो एक जो सांप सपेरा जो था वह सांप को नचा रहा था, बढ़िया बजा रहा था, बीन बीन बजा बजा के बड़े नचा रहा था, देखने लगा। लेकिन फिर उसके मम्मी पापा आगे चले गए, फिर वह आगे आगे देखने लगा। फिर अंत में जब खिलौना लेने में कहा, अरे खिलौना लिवा दो, उसने तेजी से कहा। जब आगे देखा तो कोई था ही नहीं सामने। अब मम्मी पापा ढूंढने लगा, कहीं बहुत देर दौड़ा इधर उधर, कोई मिल, मिला ही नहीं, खो गए मम्मी पापा उसके। तो एक जगह बहुत भीड़ थी, मंदिर था, मंदिर वैसे मेले वेले में मंदिर होते हैं, वहाँ पे लोग जाते हैं, उसी वजह से मेले लगते थे। मंदिर में बहुत भीड़ थी, तो बीच में जाकर घुस गया कि यहीं ढूंढ लें शायद मिल जाए, लेकिन वहाँ भीड़ तगड़ी भीड़ थी, भीड़ ज़्यादा थी तो वह नीचे गिर गया बेचारा। गिर गया तो उसके बाद पैर रखने ही वाले थे लोग कि एक भला व्यक्ति था, उसने उसे उठा लिया, गोदी में उठाया, कहा कौन हो बेटा, कहाँ जाना है? तो बस वो कह रहा था मुझे मम्मी चाहिए, रो, रोने लगा, कहने लगा मुझे मम्मी चाहिए, मुझे पापा चाहिए। वो ये नहीं, छोटा सा बच्चा था, क्या जाने, वो अपना गांव नहीं जानता था, कुछ नहीं जानता था, इस वजह से वह कहने लगा मुझे मम्मी चाहिए, मुझे पापा चाहिए। जब ऐसा वह गया, कह लो बउआ मिठाई खा लो, लो जलेबी, लो बर्फी खा लो, लेकिन वो कुछ नहीं खाया, कहे कुछ नहीं चाहिए हमको, सब बेकार है, मम्मी चाहिए पापा चाहिए। फिर लिवा गए, कहे झूला झूल लियो, झूले में बैठा रहा, लेकिन झूला भी कहे नहीं झूलूंगा मैं, मुझे मम्मी चाहिए पापा चाहिए। फिर गुब्बारे के पास ले गया, कहा गुब्बारा ले लो, तो फिर गुब्बारा नहीं लिया उसने, कहा मुझे मम्मी चाहिए, मुझे पापा चाहिए, गुब्बारा भी नहीं चाहिए, कुछ नहीं चाहिए। सपेरे के पास गया, लो सुन लो बढ़िया सुनो बउआ, तो कहे नहीं हम लोग को कुछ नहीं चाहिए, मम्मी चाहिए पापा चाहिए।
फिर आगे गए, माला कहे माला ले लो, बहुत सुंदर सुंदर माला ये लो। कहे मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे मम्मी चाहिए, पापा चाहिए। फिर ऐसे काफ़ी चीज़ें काफ़ी बहलाने की कोशिश की, लेकिन वह वह अंत तक ये कहता रहा, बाबा ये कहता रहा मुझे मम्मी चाहिए, मुझे पापा चाहिए, और इस तरह कहानी खत्म हो जाती है। तो इसके question answer, why was the little boy called his parents? बच्चे ने अपने माता पिता क्यों बुलाया? Little boy was called by his parents, called by his parents है, ठीक है। Little boy was called by his parents because he had lagged behind being attracted by the toys in the shop that lined the way. बच्चे को माता पिता द्वारा इसलिए बुलाया गया क्योंकि वह खिलौने की दुकान के सामने खड़े होकर छूट पीछे छूट गया था। What was the pleasure before the child that filled his eager eye? वह कौन सा सुहावना दृश्य था जिससे बच्चा बहुत अधिक खुश हो गया, बच्चे की आंखों को आकर्षण से भर दिया। Describe the natural beauty given in the story The Lost Child. Lost Child में दिए गई प्राकृतिक सुंदरता के बारे में बताओ। The pleasure before the child was a flowering mustard field. बच्चे के सामने जो सुहावनी सुहावना सा चित्र था वह था कि सामने सरसों के खेत थे, पीले पीले एकदम फूल थे उसमें। It was pale like a melting gold. इसे ये पीले थे जैसे कि चमकते हुए, चमकता हुआ सोना हो। The boy was also attracted by the group of fly dragon flies over the over the flowers. वह उन तितलियों को पकड़ने लगा जो कि उसके उन फूलों के ऊपर उड़ रहे थे। He chased them in order to catch them. उसने उन्हें पकड़ने के लिए दौड़ लगा दी। What happened when he entered a grove? क्या हुआ जब वह एक ग्रोव में आए? A shower of flowers suddenly fell upon the child when they entered a grove. Grove जब वह पेड़ों के झुंड के पास आए तब उन्हें तब उसके ऊपर एक फूल की फूलों की फुहार बारिश हो गई, फूल गिरने लगे। Then he heard the sweet music of doves. और तभी उसने फाख्ताओं की मधुर संगीत सुना। What did the child see as they came near the fair? जब बच्चा मेले के पास आया तो उसने क्या देखा? As they came near the fair, जैसे वे मेले के पास आए, the child saw that people were coming in the fair from other direction also. दूसरे दिशाओं से भी लोग, बच्चे ने देखा कि दूसरी दिशाओं से भी लोग मेले की ओर आ रहे हैं। Why not the child stay for long at the place when juggler was playing his flute to the snake in the fair? बच्चा उस जगह अधिक देर तक नहीं सका जहाँ सपेरा सांप को संगीत सुनाकर नचा रहा था। Child did not stay for long at the place where juggler playing his flute to snake because the child was worried on being separate from his parents. बच्चा उस जगह पर जहाँ पर सपेरा अपनी बांसुरी बजा रहा था और सांप को नचा रहा था, वहाँ इसलिए न रुक सका कि उससे अपने माता पिता से अलग होने की चिंता थी। How did child react to the every kind offer of the gentleman? बच्चे ने उस सज्जन व्यक्ति द्वारा दिए गए हर ऑफर को, हर लुभावने वादे को स्वीकार क्यों नहीं किया या क्या रिएक्शन दिया उसके लिए? What the child finally want in the story The Lost Child? अंत में बच्चे को लॉस्ट चाइल्ड जो खोया हुआ बच्चे वाली कहानी में बच्चे को क्या चाहिए था? To every kind offer of the gentleman the child only said, उस सज्जन व्यक्ति के प्रत्येक बार कहने पर, प्रत्येक ऑफर पर वह लड़का बच्चा कहता, I want my mother, I want my father. F A T H E R है, R. I want my mother, I want my father, मुझे अपने माता चाहिए, मुझे अपने पिता चाहिए। Where the man find the child, what did he do? Where did the man find the child, what did he do? मनुष्य को बच्चा कहाँ मिला और उसने फिर क्या किया? The man found child near the entrance of the temple. मनुष्य उस व्यक्ति को बच्चे, बच्चा मंदिर के प्रवेश स्थान में मिला। He saved the child from being crushed under the feet of crowd. उसने बच्चे को भीड़ के पैरों से कुचलने से बचा लिया। What was the first demand of the child while going to the fair? बच्चे की पहली मांग जब वह मेला गया तो क्या थी? Child requested his parents to buy a toy for him. बच्चे ने अपने माता पिता से उसके लिए, अपने लिए एक खिलौना खरीदने के लिए कहा। This was the his first demand, यह उसकी पहली मांग थी। Towards what did the child seem attracted? किस चीज़ के प्रति बच्चा आकर्षित हो गया? The child seemed very greatly attracted by the sweet smell of flowers of gulmohar which came to his nostrils floating in the air. बच्चा गुलमोहर के फूलों से बनी माला से आकर्षित हो गया क्योंकि उसकी सुगंध उसके नाकों तक, उसके नथुनों तक आ रही थी। By what was the child simply carried away? बच्चा किस ओर खींचा खींचा चला गया? Child was simply carried away by the silken yellow, red, green and purple colours of the balloons. बच्चा पीले, लाल, हरे, बैगनी गुब्बारों की तरफ खींचा चला गया। Why the child enter the overcrowded temple? बच्चा उस ज़्यादा बहुत भीड़ वाले मंदिर में क्यों घुसने लगा? After the loss of his parents at the fair, अपने माता पिता को खोने के बाद the child entered the overcrowded temple in search of his parents. अपने माता पिता को खोजने के लिए वह बच्चा उस अधिक भीड़ भाड़ वाले स्थान पर प्रवेश करने की कोशिश करने लगा। इस प्रकार से ये कहानी तीनों शॉर्ट स्टोरीज के क्वेश्चन आंसर पूरे होते हैं। एक पार्ट बचा है, उसको बाद में करा दिया जाएगा और इसके जो अर्थ हैं ये अगली कक्षाओं में आपको पढ़ाए जाएंगे। तब तक के लिए और इसको अपनी कॉपी में, तब तक के लिए अपनी कॉपी में इसको लिख लेना है, याद कर लेना है। चार चार नंबर के दो क्वेश्चन अर्थात आठ नंबर के क्वेश्चन आंसर आते हैं, जिसमें पहला और फर्स्ट और सेकंड चैप्टर ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, थर्ड चैप्टर बहुत ही कम कम इंपॉर्टेंट है और फोर्थ चैप्टर भी इम्पॉर्टेंट है। तो ठीक है, अब अगले लेक्चर में आपको इसके शॉर्ट स्टोरीज के अर्थ पढ़ाए जाएंगे। बहुत ही जल्द आपका कोर्स पूरा हो जाएगा। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।